स्वागत है आपको एक बार फिर से मेरे YouTube channel पर। तो आज क्लास 12 के भौतिक विज्ञान अभ्यास सात में आज हम लोग पढ़ेंगे अनुनादी परिपथ के प्रकार। अनुनादी परिपथ कितने प्रकार के होते हैं आज इस वीडियो में बताया जाएगा और आप सभी विद्यार्थी से अपने कॉपी में नोट करते चलिएगा, जिससे आपका एक नोट्स भी बनता रहेगा। तो हेडिंग को नोट कर लीजिए, अनुनादी परिपथ के प्रकार। तो अब यहाँ लिख लीजिए, अनुनादी परिपथ जो होते हैं वह दो प्रकार के होते हैं। लिख लेंगे यहाँ पर अनुनादी परिपथ। अनुनादी परिपथ कितने प्रकार के होते हैं? दो प्रकार के होते हैं, दो प्रकार के होते हैं। और पहला का नाम क्या होगा? तो पहला का नाम है श्रेणी अनुनादी परिपथ। क्या नाम है? श्रेणी अनुनादी परिपथ। और दूसरे का नाम है समांतर अनुनादी परिपथ। तो श्रेणी अनुनादी परिपथ परिपथ और दूसरे का नाम है समांतर समांतर अनुनादी परिपथ अनुनादी परिपथ। तो अब श्रेणी अनुनादी परिपथ क्या होता है? अब यहाँ पर हेडिंग नोट कर लीजिए, श्रेणी अनुनादी परिपथ। एक एक परिभाषा को अच्छे से आप लोग समझिए और जहाँ समझ में न आवे वहाँ पर आप सभी विद्यार्थी क्या कीजिए, जरूर कमेंट कीजिए। तो हेडिंग को नोट कर लीजिए, श्रेणी अनुनादी परिपथ। अब श्रेणी अनुनादी परिपथ क्या होता है? बहुत आसान है। वे अनुनादी परिपथ होते हैं जिसमें प्रेरक तत्व, धारिता, प्रतिरोध किस क्रम में जुड़े हों? श्रेणी क्रम में जुड़े रहते हैं। इस प्रकार के जो श्रेणी होता है वह अनुनादी श्रेणी कहलाता है। तो परिभाषा जो है बहुत आसान है। इसमें क्या क्या बोलेंगे? प्रेरक तत्व और क्या? प्रेरक तत्व, धारिता और प्रतिरोध किस क्रम में जुड़े हों? श्रेणी क्रम में जुड़े हों। इस प्रकार के परिपथ को ही क्या कहते हैं? श्रेणी अनुनादी परिपथ कहते हैं। तो इसका उत्तर लिख लेंगे, वे वे अनुनादी वे अनुनादी वे अनुनादी परिपथ वे अनुनादी परिपथ जिसमें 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 प्रेरक तत्व प्रेरक तत्व को किसे प्रदर्शित करते हैं? तो प्रेरक तत्व को यल से प्रदर्शित करते हैं। तो प्रेरक तत्व यल, धारिता सी, धारिता क्या है? सी, तथा प्रतिरोध तथा प्रतिरोध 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 को किससे प्रदर्शित करते हैं? तो प्रतिरोध को आर से प्रदर्शित करते हैं। तो प्रतिरोध आर जो है किस क्रम में? श्रेणी श्रेणी क्रम में जुड़ा है, श्रेणी क्रम में जुड़ा, श्रेणी क्रम में जुड़ा है। तो इस प्रकार के, इस प्रकार, इस प्रकार के क्रम, इस प्रकार के क्रम को श्रेणी श्रेणी अनुनादी कहते हैं। श्रेणी अनुनादी अनुनादी परिपथ कहते हैं, परिपथ कहते हैं। तो परिभाषा को साथ में अपने कॉपी में क्या कीजिए, जरूर नोट करते चलिए। तो कहेंगे वे अनुनादी परिपथ जिसमें प्रेरक तत्व, धारिता तथा प्रतिरोध किस क्रम में, श्रेणी क्रम में जुड़ा हो, तो इस प्रकार के क्रम को श्रेणी अनुनादी परिपथ कहते हैं। तो अब यहाँ पे जो है इस क्रम को जो है जोड़ लिया जाए, कैसे इसको जोड़ा जाएगा। तो इस परिपथ को भी यहाँ पर नीचे जो है आप सभी विद्यार्थी से ज़रूर बना लीजिएगा। यह जो है यल है और यहाँ पे जो जोड़ा गया सी है और यह जो है आर है। तो यहाँ पर तीन परिपथ इसमें जोड़ा गया है, कौन-कौन है? तो यहाँ पे जो है यह है यल, यह सी और ये क्या है आर. तो मतलब यल मतलब प्रेरक तत्व और सी का मतलब धारिता और आर का मतलब क्या है प्रतिरोध। इस किस क्रम में जुड़े हैं? तो श्रेणी क्रम में जुड़े हुए हैं। तो इसे क्या कहेंगे? श्रेणी, श्रेणी अनुनादी परिपथ इसको कहा जाएगा, श्रेणी अनुनादी परिपथ, परिपथ। तो समझ में आ गया होगा श्रेणी अनुनादी परिपथ क्या होता है। अब हम लोग सीखेंगे समांतर अनुनादी परिपथ, समांतर अनुनादी परिपथ, अनुनादी परिपथ। तो श्रेणी और समांतर जो है अनुनादी परिपथ जो है परिभाषा बहुत ही आसान है, बस थोड़ा सा आपको समझना है कैसे इसको परिभाषा को बनाना है। तो श्रेणी में कैसे जोड़ना था, तो श्रेणी क्रम में जोड़ा गया है और समांतर में जो है किसमें, समांतर क्रम में जोड़ा जाएगा। तो इसमें क्या रहेगा, वे अनुनादी परिपथ जिसमें प्रेरक तत्व, धारिता और प्रतिरोध किस क्रम में हो, समांतर क्रम में जो। जिसे इसके पहले हम लोग किस क्रम में जोड़े थे, श्रेणी क्रम में जोड़े थे, तो अब किस क्रम में जोड़ेंगे, समांतर क्रम में जोड़ेंगे। तो इसका उत्तर भी लिख लीजिए, वे अनुनादी परिपथ, वे अनुनादी परिपथ जिसमें, परिपथ जिसमें, जिसमें प्रेरक तत्व, जिसमें प्रेरक तत्व को यल से देख प्रदर्शित करते हैं, धारिता को सी से प्रदर्शित करते हैं तथा प्रतिरोध, तथा प्रतिरोध, प्रतिरोध को किससे प्रदर्शित करते हैं, आर, प्रतिरोध आर जो है किस क्रम में, समांतर क्रम में जुड़े हैं, समांतर क्रम, समांतर क्रम में, समांतर क्रम में जुड़े होते हैं, समांतर क्रम में जुड़े होते हैं, होते हैं। तो इस प्रकार के जुड़े होते हैं, तो इस प्रकार के, इस प्रकार के क्रम, के क्रम को क्या कहते हैं, समांतर अनुनादी। इस प्रकार के क्रम को समांतर क्या कहते हैं, अनुनादी, समांतर अनुनादी कहते हैं, अनुनादी कहते हैं। परिभाषा कितना आसान है, बस क्या था, इसके पहले वाले में श्रेणी क्रम में जोड़ना था और इसमें जो है समांतर क्रम में जोड़ना है। तो थोड़ा ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर जो है इस प्रकार के क्रम लिखना है, यहाँ पे क्रम लिखिएगा, यहाँ थोड़ा सा मिस्टेक हो गया है, क्रम लिख लीजिएगा। तो वे अनुनादी परिपथ जिसमें प्रेरक तत्व यल, धारिता सी तथा प्रतिरोध आर समांतर क्रम में जुड़े होते हैं, तो इस प्रकार के क्रम को समांतर अनुनादी कहते हैं। अब इसका परिपथ को बना लेंगे, तो यहाँ परिपथ जब बनाएंगे तो यहाँ पर ऐसा परिपथ जोड़ेंगे जिसमें समांतर क्रम में होना चाहिए। इसके ऊपर जो परिपथ जोड़ा गया है श्रेणी क्रम में जोड़ा गया था, और यह किस में जोड़ा जाएगा, यह जो परिपथ जोड़ेंगे किस क्रम में, समांतर क्रम होना चाहिए। तो समांतर क्रम आप लोग जानते होंगे समांतर क्रम कैसा होता है। तो यहाँ पे जो है यह परिपथ जो है यल है, और यल के बाद से यहाँ पे जो जोड़ा गया है आर है, क्या है, आर है।
और यहाँ से जो आएगा, यहाँ से जो आएगा, यहाँ पर सी रहेगा और यहाँ पर जो है आर रहेगा। और यहाँ से जो परिपथ मिलाया जाएगा, जो क्रम बनेगा, उस क्रम को क्या कहेंगे? समांतर क्रम कहेंगे। तो यह जो है इस, इसका नाम क्या है? यल, और इसका नाम क्या है? आर, इसका नाम सी और इसका नाम क्या है? आर है। तो इस प्रकार के जो क्रम बनेगा, इस क्रम का नाम क्या हो गया? समांतर अनुनादी। क्या है? समांतर अनुनादी परिपथ है। तो यहाँ लिख लेंगे समांतर, समांतर अनुनादी परिपथ, समांतर अनुनादी परिपथ इसका नाम है। तो समझ में आ गया होगा इस किस क्रम में जोड़ा गया है, तो समांतर क्रम में जोड़ा गया है। तो आप सभी विद्यार्थी इस चित्र को अपने कॉपी में क्या कीजिए, जरूर बना लीजिए। तो आज के वीडियो में क्या पढ़े हम लोग, अनुनादी परिपथ के प्रकार क्या होते हैं, तो श्रेणी अनुनादी और समांतर अनुनादी जो है इस वीडियो में बताया गया। तो आज का वीडियो कैसा था आप सभी विद्यार्थी जरूर कमेंट कीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पर यदि आप पहली बार आए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब और घंटी दबाना मत भूलिए, क्योंकि यह लाइव क्लास आपके लिए ही चलाया जा रहा है। तो मिलते हैं अब अगले भाग में, तब तक के लिए सभी विद्यार्थियों को नमस्कार।